कश्यों कीनल dá 먹어 27 उसकी क्या वनी चाहिए अल्टर में अथूजिय स्जाहिए अगर कोई ठाल सवास्ट मैंसिक रूप से है थो उसकी क्याओchnitt होनी चाहिए इंतुजियास्टीके हुले चाहिए higher कि फूरी full of energy होनी चाहिए maintain pleasant interpersonal relationship pleasant relationship होना चाहिए maintain करके रखे बच्चों के साथ aggressive होनी चाहिए recognize of once on mistake अपनी गलतियों को भी मानने वाली होनी चाहिए patience हो kindness हो sympathy हो fairness हो बच्चों के साथ मतलब जब उनको पढ़ा रही है तो कोई उनके बीच में ऐसा ना हो कि निश्पक्षता होनी चाहिए मतलब कि एक का पक्ष ले रही है और दूसरे का नहीं ले रही तो dealing में उनका इस तरह से होना चाहिए democracy and courtesy in relationship with people लोग तंत्रों शिष्टचार की भावना होनी चाहिए बच्चों के साथ ability to use praise for work well done ability हो कि अगर बच्चे ने कुछ अच्छा किया तो उसको प्रेजिंग करें उसको प्रेज करें प्रेजिंग प्लीजिंग पर्सनल अपियरेंस हो उसकी मैनर ऐसा हो उनके चिके और कंसिस्टेंट बिहेवियर हो flexibility हो good sense of humor हो विश्वाश मतलब उनका द्रिष्टिक और लचीला हो थोड़ा हास्य की भावना भी होनी चाहिए प्रेजिंग पूरी दिन सीरियस रहती है तो यह सब चीजें बनाती है एक टीशर को एक हैल्दी माइंड की टीचर इसमें और भी टीचर को जानते हो जिसमें आपको लगता है इनमें यह quality है तो अब भी लिख दो ठीक है ना तो आप इसमें और मैक्सिमम कोशिश करना characteristics लिगर नंबर वन पॉइंट बनाया alternate enthusiastic उसके बारे में थोड़ा explain कर दो कि किस तरह से वह enthusiast है हूं ठीक है ऐसी क्यों हूं ठीक है इस तरह से लिखोगे explore उसको और जाना explain करोगे तो आप मैक्सिमम पॉइंट करोगे ठीक है तो इस इस वह कोशन नंबर 27 ओके लिट उस मूव तो 28 ओके कर दो